नमस्कार, आप देख रहे हैं DD News, मैं हूं गौतम रॉय। हमारी इस खास पेशकश Bharat-Pak Sambandh: Aatank Bana Kasauti में आपका स्वागत है। भारत ने पाकिस्तान से साफ कह दिया है कि उसे पठानकोट के हमलों को लेकर कार्रवाई करनी होगी। उसे ऐसा करने के लिए भारत ने जानकारी भी दे दी है जो बताती है कि पठानकोट के हमलावर सीमा पार से ही आए थे। शक जैश ए मोहम्मद के षड्यंत्रकारियों पर है और भारत ने जिस लहजे से अपनी बात रखी है, लग तो यही रहा है कि 15 जनवरी के लिए इस्लामाबाद में तय की गई दोनों देशों के विदेश सचिवों की बातचीत दांव पर लग गई है। ऐसे में कई अहम सवाल उठ रहे हैं जो भारत-पाक संबंधों और देश की आंतरिक सुरक्षा पर विचारणीय हैं और इन पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ आज हैं सामरिक मामलों के जानकार, ये निदेशक भी हैं सोसाइटी फॉर पॉलिसी स्टडीज के कमांडर उदय भास्कर, और पूर्व राजनयिक भी हैं, ये पाकिस्तान में भारत के उच्चायुक्त रह चुके हैं सतीश चंद्रा साहब। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है। सतीश चंद्रा साहब, सबसे पहले आपसे जानना चाहूंगा कि जिस तरह से भारत ने अपनी बात रखी है, विदेश मंत्रालय ने अपनी बात रखी है, आपको लगता है कि पाकिस्तान अब कुछ न कुछ एक, एक, एक सकारात्मक जवाब देने को भारत को अब मजबूर होगा?
एक तो मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो बात भारत सरकार ने कही है बिल्कुल सही है। ऐसा कहना चाहिए था कि अगर आप नहीं करेंगे एक्शन, जो जैश ए मोहम्मद के लोग आए हैं हिंदुस्तान में आतंकवाद, तो फिर डायलॉग हो ही नहीं सकता।
हम्म,
तकरीबन यही कहा है, तकरीबन समझो अल्टीमेटम है और ये अल्टीमेटम देना चाहिए था।
हम्म,
आपने जो पूछा कि पाकिस्तान कुछ करेगा या नहीं, मेरे विचार में तो ये उनके लिए करना मुश्किल है, क्योंकि उनको पॉजिटिव एक्शन लेना पड़ेगा जैश ए मोहम्मद के अगेंस्ट। और हम सब जानते हैं कि जो ऐसे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, एल ई टी, जे ई एम वगैरह, पाकिस्तान सरकार, पाकिस्तान हुकूमत, पाकिस्तान फ़ौज के ही चमचे हैं, समझिए, बनाए गए हैं उन्होंने, तो उनका एक्शन, मीनिंगफुल एक्शन नहीं ले पाएंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। उदय भास्कर, आप क्या मानते हैं कि पाकिस्तान के लिए क्या ज़्यादा ज़रूरी है, जिस तरह का छद्म युद्ध वो भारत के खिलाफ चलाता रहा है जिसका नतीजा पठानकोट है, या फिर भारत के साथ बातचीत, क्योंकि इस पर निर्भर करता है कि पाकिस्तान का अगला कदम क्या होगा।
साहब, बार बार जब हम पाकिस्तान के ऊपर सोच विचार या चर्चा करते हैं, शायद इस बात को ध्यान में रखना है कि जहाँ तक उनके प्रधानमंत्री हैं, इस वक्त नवाज शरीफ साहब हैं, उनका जो भूमिका है, जो उन तीन मुद्दों पे जिससे भारत के लिए वो काफ़ी अहम है, दहशतगर्दी, कश्मीर और परमाणु हथियारों का जो इस्तेमाल है, ये तीनों रावलपिंडी में है पाकिस्तान के फ़ौज के पास।
हम्म।
तो इसलिए हालांकि प्रधानमंत्री मोदी लाहौर गए थे, कुछ बातचीत की आशा थी, ये जो दहशतगर्दी गुटों को समर्थन देना ये पाकिस्तान के लिए रणनीति का एक मुख्य बिंदु है।
हम्म।
अभी 19-20 करना कि लश्कर तैयबा जो है वो ज़्यादा करीब है और जैश ए मोहम्मद जैसे गुट जिन्होंने एक वक्त उनके जनरल मुशर्रफ साहब के खिलाफ भी उन्होंने अपना एक अटैक किया था उस वक्त, कि इसलिए वो शायद उनके ऊपर कुछ कार्रवाई लेंगे। मैं कहूँगा कि प्रोबेबिलिटी इस वक्त कम लग रहा है।
हम्म।
जब तक पाकिस्तान के फ़ौज से ये इशारा ना हो कि उन्होंने भारत के खिलाफ जो गुट अपने अपने ये कार्रवाई कर रहे हैं कि वो पॉलिसी में बदलाव लाएंगे, क्योंकि ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान का फ़ौज अपने दहशतगर्दी गुटों के ऊपर दबाव नहीं डाल सकते हैं, क्योंकि हमने देखा पेशावर के बाद जब स्कूल के ऊपर हादसा हुआ था, एक साल के अंदर उन्होंने जांच भी किया, उन लोगों को गिरफ्तार भी किया और अपने मिलिट्री कोर्ट में उनको इन्वेस्टिगेशन करके फांसी तक चढ़ा दिया है।
हम्म। और व्यवस्थाएं भी बदली हैं आतंक से जूझने के लिए।
पर ये इस प्रकार का सेलेक्टिव अप्रोच है, यानी कि जिन्होंने पाकिस्तान के हुकूमत या पाकिस्तान के फ़ौज के ऊपर कदम उठाया है उनके ऊपर उन्होंने ज़रूर सख्त कार्रवाई की, परंतु भारत के खिलाफ अभी तक उन्होंने किया नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म
हालांकि प्रधानमंत्री नवाज शरीफ ने बार-बार कहा है कि हम तुरंत इसके ऊपर कार्रवाई लेंगे। एक विश्लेषक होते हुए मैं कहूँगा कि प्रोबेबिलिटी जो है वो कम है, पर हम आशा यही करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर, जैसे उन्होंने कहा बार-बार कि हम पेशावर के बाद पूरा, चाहे अफगानिस्तान हो या भारत हो, उनके खिलाफ हम अपने पॉलिसी में बदलाव लाने के लिए इस वक्त हम तैयार हैं।
हम्म। हम्म।
तो देखना है कि ये वॉक द टॉक होगा कि नहीं, संभावना कम है।
हम्म। हम्म। सतीश चंद्र साहब, आपको लगता है कि जिस तरह से खासकर पठानकोट के जो हमला हुआ था उसके बाद जो तमाम बयानात आए अंतर्राष्ट्रीय ताकतों के, इसमें अमेरिका शामिल है, इसमें चीन शामिल है, जापान शामिल है और भी तमाम देश शामिल हैं, अफगानिस्तान के राष्ट्रपति ने भी फ़ोन किया प्रधानमंत्री मोदी को, तो ये सब भी दबाव का एक, एक की एक वजह बनेंगे पाकिस्तान पर कि वो इस बार अपनी अपने ढर्रे को बदले?
नहीं, मैं नहीं मानता कि पाकिस्तान जो इंडिया पॉलिसी है उसके ऊपर किसी भी मुल्क के दबाव पे काम करती है।
हम्म।
उनकी अपनी पॉलिसी होती है और अभी तक जो उनकी पॉलिसी रही है कि टेररिज्म उसको इस्तेमाल किया है इंडिया के अगेंस्ट, एक्सपोर्ट किया, वो करते रहेंगे। अमेरिका पहले भी कहती आई है, बहुत पहले कहा, चीन ने भी एक दो बारी कहा, रशिया ने भी कहा, अफगानिस्तान ने भी कहा, पर पाकिस्तान पे इसका कोई असर नहीं।
तो असर किस बात का होगा?
असर पाकिस्तान पे मैं हाँ नहीं, असर नहीं, इसका मैं मानता हूँ कि जो हमारी पॉलिसीज़ रही हैं पाकिस्तान के साथ पिछले इंडिपेंडेंस से, वो गलत रही हैं, क्योंकि हमने कभी भी पाकिस्तान को टेररिज्म की एक्सपोर्ट के ऊपर पनिश कभी नहीं किया, कोई कॉस्ट नहीं इम्पोज की।
जो आप कह रहे हैं अल्टीमेटम दे ही दिया है, उसका असर होगा कि और कुछ भी करना जरूरी है? हम्म।
और मैं मानता हूँ कि हमें अपनी पॉलिसी को पाकिस्तान को अच्छी तरह से एनालाइज करके बनाना चाहिए, और जो भी पाकिस्तान को एनालाइज करेगा ऑब्जेक्टिवली उसको ये मालूम हो जाएगा कि पाकिस्तान जो है इंडिया के अगेंस्ट हर वक्त टेररिज्म यूज़ करता रहेगा।
हम्म। हम्म। ये जो कॉस्ट इम्पोज करने की बात होती है कि कीमत चुकानी होगी पाकिस्तान को, जिस तरह की वो हरकतें करता रहता है, एक कीमत हो सकती है युद्ध, वो हो नहीं सकता क्योंकि दोनों परमाणु ताकतें हैं। एक होता है लिमिटेड कॉन्फ्लिक्ट, वो भी हम देख चुके हैं, और छद्म युद्ध जो पाकिस्तान कर रहा है वो भारत को करना नहीं चाहिए। तो किस तरह से कीमत चुकाने के लिए पाकिस्तान को मजबूर किया जा सकता है?
बहुत से तरीके बहुत से तरीके हैं तरीके हैं।
किस तरह की कीमत?
पानी का मामला देख लीजिए, पानी आजकल बहुत ही स्केर्स है।
हम्म। हम्म।
इंडस वाटर्स के ट्रीटी भी हमने पूरी तरह से, जो हमें पानी हम ले सकते हैं हम नहीं ले रहे, और जो स्ट्रक्चर्स स्टोरेजेस बना सकते हैं नहीं बना सकते, नहीं बना रहे।
हम्म। हम्म।
ये चीज़ें करनी चाहिए, इंटरनेशनल कैंपेन माउंट करना चाहिए पाकिस्तान के बरखिलाफ़ टेररिज्म के लिए। और इसके लिए हमें मुश्किल होगी अगर हम डायलॉग प्रोसेस में रहेंगे, क्योंकि सारी दुनिया बोलेगी कि हिंदुस्तान पाकिस्तान तो अपने मसले खुद हल कर रहा है और हमें कुछ करना नहीं।
हम्म।
तो हमें अगर हम डायलॉग ना करें, दिखाएं दुनिया को कि ये टेररिज्म पाकिस्तान से आ रहा है, हमको चुभता है, हमको हर्ट करता है, हम इसको पनिश करेंगे।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा बहुत से इकोनॉमिक मेजर्स हैं।
हम्म।
इसके अलावा ऑल्सो हम पाकिस्तान के अंदर जो फॉल्ट लाइंस हैं वो बहुत ज़्यादा हमारे से जब बहुत कई हद तक ज़्यादा है, उनको हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं।
हम्म।
और हाँ, जब जैसे ये एक्शन हुआ पठानकोट वाला या पहले मुंबई वाला और बहुत से और, हमें कंटिजेंसी प्लान्स बनाने चाहिए कि बाबा अगर ऐसी चीज़ होए तो उनको कैसे चोट पहुंचा सके।
हम्म। हम्म।
इसके लिए जंग नहीं ज़रूरी।
ठीक है, ठीक है।
तो ये बहुत सा एक पोर्टफोलियो है, आप अपना चूज़ करिए और इसको कंसिस्टेंटली पाँच छः साल के लिए परसू करिए।
हम्म हम्म हम्म।
ये नहीं कि आज सख्त और कल नरम, ये नहीं होना चाहिए।
हम्म। उदय भास्कर, आप क्या मानते हैं कि जिस तरीका जिस तरह का तरीका चंद्र साहब बता रहे हैं कि बातचीत अगर नहीं होती है तो ना हो, वो तो तय होगा अगले कुछ दिनों में। पंद्रह तारीख का वक्त तो हम मान सकते हैं पाकिस्तान के पास है जब विदेश सचिवों की बात होनी है, लेकिन ये कह रहे हैं कि बातचीत ना हो तो ना सही, लेकिन फिर उसके बाद पूरा रवैया बदलना होगा पाकिस्तान के खिलाफ, और उसके तरीके हैं कि बगैर कोई जंग छेड़े भी और छद्म युद्ध जिस तरह का पाकिस्तान कर रहा है वो किए बगैर भी तमाम तरीके हैं जिससे पाकिस्तान को मजबूर किया जा सकता है।
गौतम देखिए, सतीश साहब जहाँ तक इनका अनुभव जो है हमसे मैं कहूँगा पाकिस्तान के संदर्भ में कई गुना ज़्यादा है।
हम्म। हम्म।
ये वहाँ पे भारत के हाई कमिश्नर भी रहे हैं और यहाँ दिल्ली में ये हमारे डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र भी थे।
हम्म।
तो इनको शायद जो तजुर्बा रही है पाकिस्तान के पॉलिसी में, ये इनसाइडर भी रहे हैं। मैं एक विश्लेषक हूँ और मैं कहूँगा कि मैं भारत पाकिस्तान और क्षेत्रीय मामलों का पिछले 25 साल से एक स्टूडेंट रहा हूँ और जहाँ तक मेरा इसका अंदाज़ा है, भारत की जो भी नीति है, चाहे वो पाकिस्तान के संदर्भ में हो या चीन, ये आपकी कैपेसिटी के ऊपर आधारित है, आपके क्षमताओं के ऊपर आधारित है, जिसमें आपकी सैनिक क्षमता एक पहलू है, दूसरा है आपकी कूटनीतिक और राजनीतिक जो कैपेसिटी है और जो आपकी विश्वसनीयता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस वक्त मुझे लगता है अगर आप पठानकोट का ही उदाहरण ले लें, जिस प्रकार से हमने पठानकोट का चुनौती का सामना किया है, मैं कहूँगा कि हमारी क्षमता में भी इस वक्त कमियां हैं, हमारी राजनीतिक और कूटनीतिक दृढ़ता में भी एक प्रकार की कमी है, उसमें काफ़ी इनकंसिस्टेंसी भी रही है।
हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
और जहाँ तक हमारी जो सोच विचार है, यानी कि आपकी ऑब्जेक्टिव क्या है, सतीश साहब ने आज़ादी की बात की कि आपके लिए या भारत के लिए जब हम चुनौतियों की बात करते हैं, हम 1947 से जबकि पहली बार कश्मीर का युद्ध हुआ था अक्टूबर में, तब से लेके आज तक करीब 70 साल होने को आ रहे हैं, हम घूम फिर के वो बेताल वाला कहानी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और शिमला के समझौते के बाद जबकि ईस्ट पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया था, शायद हमारे पास एक मौका था, पर इस देश की जो संस्कृति है, हम अंग्रेजी में इसे स्ट्रेटेजिक कल्चर कहते हैं, उसके कुछ खास लक्षण है, कुछ खास बिंदु है।
हम्म।
शायद तब से लेके जबकि हमारी प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जी थी और सतीश साहब जैसे लोग हमारे फॉरेन मिनिस्ट्री में थे, हमारे डिफेंस मिनिस्ट्री में थे, हमारे हायर डिफेंस मैनेजमेंट, मैं बार बार यही कहता आ रहा हूं कि इन तीनों बिंदुओं में, यानी कि आपकी क्षमता, आपकी दृढ़ता और आपकी जो परिपक्वता, सोच विचार कि हम पाकिस्तान के साथ किस प्रकार का एक उद्देश्य हम चाहते हैं, एंड गेम क्या है, अभी तक उस पर नहीं हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
और अंतर्राष्ट्रीय मंच पे भी, हालांकि अभी सतीश साहब कह रहे हैं कि हम एक कैंपेन माउंट करेंगे कि इनको आइसोलेट करना चाहिए, पर सीधी बात यह है कि
अगर वो रास्ता इसे इख्तियार किया तो कैंपेन भी माउंट करना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम पानी रोकते हैं तो फिर पाकिस्तान भी जाएगा, वो भी इंटरनेशनलाइज करने की कोशिश करेगा।
वो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि अमेरिका हो या चीन आपको समर्थन नहीं देंगे। तो ये पानी का जो मामला है वो आपका एक बहुत ही एक नो रिटर्न वाली पॉइंट है, क्योंकि इंडस वाटर ट्रीटी के ऊपर कई और प्रकार के प्रोटोकॉल्स हैं।
हम्म
तो मैं यही कह रहा हूं कि भारत के पास जब आप विकल्पों की बात करते हैं,
क्योंकि पानी रोकना भी तो कहते हैं वो एक्ट ऑफ वॉर हो जाता है।
मैं कह रहा हूं कि वो बहुत ही अंतर्राष्ट्रीय मंच पे उसका अगर आप इस वक्त इशारा भी करेंगे, तरह तरह के आपके ऊपर भी दबाव आएगा, तो आप ये सोचना है कि क्या मैं वो कदम उठाना चाहता हूं और यदि जो भी हमारे ऊपर आए हम झेल सकते हैं कि नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो मैं उसी मार्ग की इशा, मैं इशारा कर रहा हूं कि आपको तीनों जो आपके बिंदु हैं या तीनों जो पहलू हैं उनके अंदर एक प्रकार का संतुलन की ज़रूरत है।
हम्म।
और मैं दोबारा कहूंगा, अगर आपका पठानकोट 2016 में या मुंबई जो हुआ था 2008, ये अगर आपके उदाहरण है तो इससे ये काफ़ी स्पष्ट होता है कि आपकी जो टैक्टिकल क्षमता भी है और आपकी आगे जो सामरिक भी है वो काफ़ी उसमें कमियां हैं ढांचे में, और जब तक आप उन्हें पूरा नहीं कर पाएंगे आपके पॉलिसी जो है वो शायद एक लोअर लेवल पे ही आप कर पाएंगे।
हम्म। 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 हम्म हम्म।
ये मेरा व्यक्तिगत राय है।
ये ढांचे में बदलाव की जो आप बात करें, आंतरिक सुरक्षा का जो एक ढांचा है उसमें बदलाव की बात जो है उस पर हम और थोड़ा चर्चा करेंगे। लेकिन सतीश चंद्र साहब, जिस तरह की आप दोनों बातें कर रहे हैं, ऐसा लगता है कि जो नीति रही है पाकिस्तान के साथ, खासकर जब हम सीमा पार आतंकवाद को कम करने की, उसके ऊपर नकेल बांधने की जब बात करते हैं, उसमें लगता है कि पूरी तरह से एक पुनरावलोकन की और बदलाव की ज़रूरत है। किस दिशा में उसको ले जाना चाहिए?
नहीं, ये बिल्कुल जो मैं इनसे बहुत सहमत हूँ, उदय जी ने बहुत काम किया है और one of our most eminent strategic thinkers हैं। ये बात जो कहते हैं सही है कि क्षमता नहीं, पॉलिसी नहीं है ठीक से। एक कंसिस्टेंट पॉलिसी बनानी चाहिए और जहाँ तक मैं सोचता हूँ कि ये बन सकती है। और हमारे में देखिए, लोग कहते हैं पाकिस्तान हमें ख्याल रखना चाहिए, वो न्यूक्लियर वेपन स्टेट है, पर हम भी तो न्यूक्लियर वेपन स्टेट है।
हम्म। बिल्कुल।
तो सब कन्वेंशनल कन्वेंशनल कॉन्फ्लिक्ट से हमें
हम नो फर्स्ट यूज कह चुके हैं, उन्होंने नहीं कहा है।
हाँ नहीं, वो बेशक है, पर डिटरेंट तो है ना।
हम्म।
तो ताकि उनको सोचना पड़ेगा अगर वो न्यूक्लियर वेपन्स भी यूज़ करें कि क्या उनको होगा।
हम्म हम्म।
तो इसीलिए हमें इस मामले में डरना नहीं चाहिए बिल्कुल।
हम्म।
हमारी डॉक्ट्रिन बहुत अच्छी है, Indian nuclear doctrine is excellent, पर इसका ये मतलब नहीं कि हमें डरना पड़ रहा है, हमें बिल्कुल कोई डर नहीं होना चाहिए, निडर होना चाहिए। एक क्लैरिफिकेशन मैं देना चाहता हूँ, उदय भास्कर ने बहुत पते की बात की, इंडस वाटर्स ट्रीटी पे क्लैरिफिकेशन है। मैं कह रहा हूँ जो भी हमें परमिटेड है अंडर the treaty, हमारी ट्रीटी है पाकिस्तान के साथ इंडस वाटर्स की, हमें यूटिलाइजेशन ऑफ वाटर्स जो है, जो परमिटेड है वो भी नहीं हम कर रहे।
हम्म ओके,
तो हम कह रहे हैं जो ट्रीटी के अंदर परमिटेड है कम से कम वो तो करिए,
तो हम उदार हैं अभी, हम अभी उदार हैं पाकिस्तान की ओर।
सो, वो चीज़ें तो करिए। और जो बेसिक पॉइंट है, जो उदय जी और मेरे में इसमें मेरा नहीं ख्याल कोई डिफरेंस है, बेसिक पॉइंट है कि कंसर्टेड पॉलिसी होना चाहिए, उद्देश्य होना चाहिए, एनालिसिस होना चाहिए कि ये मुल्क पाकिस्तान कैसा है। ये अनयूजुअल मुल्क है जो अपने आप को भी डिस्ट्रॉय करने के लिए तैयार है अगर इंडिया डाउन जाए, उनकी ये मकसद है। तो इस मकसद को डिफीट करने के लिए हमें कॉस्ट पाकिस्तान पे इम्पोज करने होंगे, ये मैं मानता हूँ।
हम्म, चलिए ये बात हुई एक तरफ की। और उदय भास्कर, जिस तरह की आप बात कर रहे थे कि पठानकोट से हमें क्या क्या सीख लेनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर भी आप कह रहे हैं कि त्रुटियाँ हुई हैं, हमारे रक्षा मंत्री ने भी कहा कि उनको कुछ गैप्स नज़र आए, उन्होंने ज़्यादा उसके ऊपर खुल के तो नहीं बोला, लेकिन यहाँ पे साफ तौर पर नज़र आता है कि काफ़ी कुछ करना ज़रूरी है। शुरुआत शायद सीमा से करनी होगी कि इस तरह से बार बार घुसपैठ ना हो सके, और ये, ये घुसपैठ बढ़ती ही जा रही है। पहले कश्मीर में और जम्मू में होती थी, अब पाकिस्तान, अब पंजाब में भी हो रही है।
सब जैसे हमारे रक्षा मंत्री महोदय पारिकर साहब ने कहा है कि कुछ ना कुछ गैप्स थे और लगता है कि वो एक इन्वेस्टिगेशन स्थापित करेंगे और उसके बाद शायद और रोशनी होगा कि कहाँ कहाँ चूक थी इसमें। पर अगर इस वक्त जो भी हमारे पास जानकारी है उसका भी अगर हम समीक्षा करें, मैं कहूँगा कि तीन बिंदुओं को हम एक प्रकार से रेखांकित कर सकते हैं।
हम्म
सबसे पहले पठानकोट के बारे में जो भी इंटेलिजेंस था और उस इंटेलिजेंस को हमने किस प्रकार से प्रयोग किया है, ये मैं कहूँगा इसमें कई प्रकार के कमियां थी और मैं केवल पब्लिक डोमेन के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है उसके ऊपर आधारित मैं बोल रहा हूँ।
हम्म हम्म
आप देखिए, पंजाब पुलिस ने कहा कि साहब हम हफ्ता दस दिन पहले दिसंबर के बीच में हमने एक चेतावनी दी थी सेंटर को।
वो जनरल थी।
उन्होंने कहा कि कुछ हो सकता है, ये भी इंटेलिजेंस ऐसी चीज़ है साहब, केवल जो इंसाइडर्स हैं वही जानते हैं कि किस प्रकार का इंटेलिजेंस है।
हम्म
इंटेलिजेंस की एक क्वालिटी होती है और उसको एसेस करना पड़ता है।
हम्म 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 जब तक कि कोई अंदर का भेदी ना हो।
और एक भारत के काफ़ी मशहूर अखबार ने कहा है कि एक थर्ड कंट्री ने जानकारी दी कि पठानकोट के ऊपर हमला हो सकता है।
हम्म हम्म
अभी ये थर्ड कंट्री अमेरिका है, कोई और है, हम केवल अटकलें कर सकते हैं, पर कोई ना कोई जानकारी थी।
हम्म
उसके आधारित कहा जा रहा है कि दिल्ली ने कुछ कदम उठाया और एनएसजी को भी वहां भेज दिया, क्योंकि एक एक्सपेक्टेशन थी कि शायद वहां पे हॉस्टेज क्राइसिस हो सकता है।
हम्म।
ये सब डिसीजंस हैं दिल्ली वालों ने लिया है, ये सही है। मेरा कहने का या ऑब्जर्वेशन यही है कि कारगिल युद्ध के बाद भारत के अंदर जब समीक्षा हुआ था, अटल जी हमारे प्रधानमंत्री थे, सबसे एक बड़ा कमी हमने महसूस किया था इंटेलिजेंस।
हम्म।
कारगिल का आपको याद होगा।
बिल्कुल।
मुंबई के बारे में भी यही कहा गया था।
हम्म।
तो सवाल ये उठता है,
कारगिल के बारे में ये भी कहा गया था कि उस समय भी चेतावनी थी लेकिन इस्तेमाल नहीं हुआ।
इस्तेमाल नहीं कर पाया और एक्शनेबल नहीं था।
हम्म।
तो मैं यही कह रहा हूं कि एक विश्लेषक के दृष्टिकोण से इंटेलिजेंस हैंडलिंग या मैनेजमेंट दोबारा साबित होता है कि हमारे ढांचे में उस प्रकार की क्षमता नहीं है अभी भी।
हम्म।
सेंटर स्टेट के बीच में तालमेल, लोकल पुलिस का जो जानकारी, और इसमें एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है गौतम
तो उ, उसके लिए क्या होना चाहिए? जो एग्जिस्टिंग जो मौजूदा ढांचा है उसमें ही कुछ बदलाव होना चाहिए कि कोई नया ढांचा खड़ा करना चाहिए?
साहब, कारगिल युद्ध के बाद ये उनके माहिर हैं, इनके हाथ में हुआ था ये कमेटी का रिपोर्ट।
क्योंकि ये ये चर्चा भी हो चुकी है।
भारत सरकार ने कहा कि पूरे एजेंसीज के अंदर एक रेडिकल रिस्ट्रक्चरिंग होना चाहिए जहां तक हमारे इंटेलिजेंस खुफिया एजेंसीज हैं।
हम्म। हम्म।
दुर्भाग्य यह है कि वो हम आगे नहीं बढ़ पाए।
क्योंकि एनसीटीसी की भी बात हुई, फिर वो क्योंकि उसका विरोध हुआ।
नैट ग्रिड की बात अभी हम कर रहे हैं। आप देखिए
नेटग्रिड तो चल रहा है, काफी धीमी गति पे चल रहा है, लेकिन वो चल रहा है, वो कभी ना कभी हकीकत होगा।
सब, देखिए मैं अगर आप समय दें तो मैं ये कहना चाहता हूं कि जब हम संस्कृति की बात करते हैं, अप्रोच टू सिक्योरिटी की बात करते हैं, मैं कह रहा हूं कि ये भारत का ये एक बहुत ही खास लक्षण है।
जी।
इतिहास में हम कहते थे कि साहब सोमनाथ मंदिर के ऊपर 27 बार हमला हुआ है।
हम्म हम्म
मैं ये कह रहा हूं कि आजकल के ज़माने में तीन बार हमारे देखते हुए कारगिल भी हुआ, मुंबई भी हुआ, पठानकोट भी हुआ। और आपको याद होगा कि जब हम जैश ए मोहम्मद की बात करते हैं, वही निन्यानवे हवाई जहाज में जसवंत जी हमारे विदेश मंत्री थे, उन्होंने ये अजहर को वहां ले गए थे।
हम्म हम्म हम्म
और अजहर तीन साल क्यों थे?
वो अलग परिस्थितियां थी लेकिन।
वो हमारे कानून के इतने लूप होल्स थे कि हम केस को आगे नहीं बढ़ा पाए।
हम्म। हम्म
तो जिस देश के सामने 25 साल से आप दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं, आप अपने कानून में बदलाव नहीं ला सकते हैं या उसमें कोई फुर्तीलता नहीं ला सकते हैं। तो मैं यही कह रहा हूं कि आप ढांचे को देखिए, पठानकोट आपका उदाहरण है, इंटेलिजेंस हैंडलिंग में वही कमियां हैं।
हम्म
दोबारा आप ये ऑपरेशन जब हो रहा है, मुझे नहीं लगा, और मैं केवल स्टूडेंट हूं, एनालिस्ट हूं, आपका single point command and control नहीं था।
हम्म हम्म
बार बार काउंटर टेररिज्म ऑपरेशंस में यही कहा जाता है, golden rule, have a single point command and control, ताकि कोई जिम्मेदारी लें। और उसके साथ साथ मीडिया के लिए आप एक सिंगल पॉइंट स्पोक्समैन होना चाहिए।
हम्म।
क्या देखा हमने पहले दिन, तरह तरह के एजेंसीज पहुंच गए, किसी ने कुछ अपने कंक्लूजन दे दिया और बेचारे गृह मंत्री ने कहा कि साहब ऑपरेशन आपका खत्म हो गया।
अगले दिन पता चला कि होम सेक्रेटरी को आपने वहाँ भेजा और कहा कि साहब ऑपरेशन खत्म नहीं हुआ। तो आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं इंटरनल सिक्योरिटी के लिए, अभी भी ministry of defence, ministry of home affairs, intelligence agencies, आपने तालमेल नहीं किया। और इसका जिक्र हमने कब किया था? कारगिल के समय पे।
इस सब में अभी जांच हो रही है, इस समय अभी जांच हो रही है, लेकिन ऐसे में सतीश चंद्र साहब आपको लगता है कि बेहद ज़रूरी हो गया कि हम अपनी आंतरिक सुरक्षा की व्यवस्था को पहले ठीक करें या साथ साथ ठीक करें और फिर पाकिस्तान के साथ तय करें कि हमें आगे कैसे बढ़ना चाहिए, बातचीत का रास्ता इख्तियार करना चाहिए नहीं चाहिए, अगर नहीं कर रहे हैं तो फिर क्या करना चाहिए?
तो ये सब
नहीं, यही मैं कह रहा हूँ कि पहली चीज़ तो मैं इनसे बिल्कुल सहमत हूँ उदय जी से कि we are repeating our mistakes and not learning from history. अब कारगिल की बात देखिए, मुंबई की बात देखिए, कमेटियाँ बने, कमेटियों ने बहुत डिटेल में बताया क्या क्या करना चाहिए।
हम्म।
प्रॉब्लम है, हम जानते हैं हमारी क्या कमी है, हम बहुत अच्छे लोग हैं जो बना देते हैं क्या करना है, इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर फेलियर रहता, इम्प्लीमेंटेशन हंड्रेड परसेंट नहीं होती, अच्छी तरीके से नहीं होती, आधी रह जाती है और फिर ये कमियाँ फिर से आ जाती हैं और फिर से हमको प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं।
हम्म। हम्म।
तो नंबर वन चीज़ ऑफ कोर्स है कि अपनी इंटरनल सिक्योरिटी को टाइटन अप करना।
क्या इसकी एक वजह यह भी है कि जो भी तय किया जाता है किया जाएगा, उसके बारे में भी किसी न किसी स्तर पे एक बहस छिड़ी रहती है और उसकी वजह से रुकावटें आती रहती हैं?
बहस नहीं है, हमारी ब्यूरोक्रेटिक क्लास है, मेरी क्लास है और हमारी पॉलिटिशियंस है। फुल इम्प्लीमेंटेशन, आप किसी कमेटी को ले लीजिए, चाहे कारगिल रिव्यू कमेटी, मैं उस पर था, मैं मेंबर सेक्रेटरी था कारगिल कमेटी के, वो hundred percent reforms have not been implemented और हाफ इम्प्लीमेंटेड। उसके बाद वो प्रधान कमेटी हुई, उन्होंने कमियां बताई जो मुंबई के वक्त लोकली हुई, उसकी रिमिट बहुत लिमिटेड थी, कारगिल की बहुत वाइड थी, पर उनके भी नहीं हुए।
हम्म। हम्म।
तो गैप्स तो हमारे रहते हैं। अब देखिए ये जो पठानकोट का इंसिडेंट है, सिक्योरिटी पैरामीटर में प्रॉब्लम्स थी, क्योंकि
आप तो कह रहे हैं कि तमाम जो रक्षा की संस्थानें हैं, जो भी उनकी फैसिलिटीज़ हैं, उनका एक सिक्योरिटी ऑडिट होगा।
तो ये पहले क्यों नहीं किया? ये मैं पूछता हूँ कि देखिए हम नहीं नहीं ये ज़रूरत तो हर वक्त है, because मैं आपको पब्लिकली तो नहीं कहना चाहिए, पर स्कोर्स ऑफ एरियाज, बहुत एरियाज हैं जहाँ कारगिल रिव्यू कमेटी ने कमियां देखी थी।
जब ज़रूरत समझी गई तब शायद फैसला किया गया। हम्म।
उन्होंने कहा था कि ये ये कमियां हैं और अगर वो कमियां कम कंप्लीट निकाल दी जाती तो मुंबई नहीं, मुंबई होता ही नहीं।
अब जैसे कि जैसे कि उदय भास्कर साहब, रिपोर्ट आई थी अखबार में कि बहुत सारे ऐसे डिफेंस इंस्टॉलेशंस हैं जिनके पास एक सेफ जोन होता है, लेकिन उसके ऊपर अतिक्रमण हुआ है।
मैं गौतम साहब ये पब्लिकली ज़रूर कहना चाहता हूँ, और इन्होंने कारगिल का जिक्र किया था जबकि ये मेंबर सेक्रेटरी थे, हम भी उसके आसपास थे जब वो रिपोर्ट बनी थी। मुंबई के हादसे के बाद और ये आठ साल पहले की बात है, अभी हम 2016 में हैं।
हम्म।
एक प्रपोजल थी और एक पूरा समीक्षा है, विश्व में है, ये हमारे लिए नहीं 2001 के हादसे के बाद पूरे विश्व में तरह तरह का सिक्योरिटी नीतियों में परिवर्तन आया था। सेफ़ सिटी का एक कॉन्सेप्ट, यानी कि टेररिज्म की वजह से, दहशतगर्दी की वजह से उन्होंने कहा कि हर एक शहर को एक संख्या के ऊपर से उसको किस प्रकार से आप सुरक्षित कर सकते हैं, क्योंकि इन देशों ने यह सोचा है कि उनके नागरिकों की जो ज़िंदगी है और उनकी जो सिक्योरिटी है वो काफ़ी अहम है।
तो स्मार्ट सिटी से पहले सेफ़ सिटी का कॉन्सेप्ट आया था।
नहीं, से, सेफ़ सिटी की कॉन्सेप्ट बनी थी और उसके साथ साथ ये भी कहा गया था कि हर एक देश में मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को किस प्रकार से आप टेक्नोलॉजी के आधारित और सिक्योर बना सकते हैं। इतना कि एक प्रकार का टेक्नोलॉजी थी, कई देशों ने उसके इस्तेमाल किया, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता हूं, जहां पे उन्होंने बहुत विश्वास के साथ कहा कि साहब आप हमें बेस दिखाइए, हम आपको इस प्रकार का टेक्नोलॉजी देखेंगे, दे सकते हैं जिससे एक चिड़िया भी अंदर नहीं जा सकता है बिना सर्वेलेंस का।
लेकिन इसकी कीमत क्या होगी? इसकी कीमत क्या होगी हमारे पास?
भारत ने उसको इनकार कर दिया। भारत ने, मैं इसे मैं पब्लिकली कहना चाहता हूं देशवासियों के लिए, हमारे ढांचे में नेशनल सिक्योरिटी का जो व्याख्या है, उसकी जो इंटरप्रिटेशन है, उसमें नागरिकों की जो सेफ्टी सिक्योरिटी को उतना अहमियत नहीं देते हैं जितना कि हम वीआईपी को देते हैं। आप देखिए टेररिज्म की जब बात होती है सबसे पहले वीआईपी सिक्योरिटी बढ़ जाता है।
हम्म
आप भारत के पुलिस को देखिए, चाहे पंजाब पुलिस हो, दिल्ली पुलिस, वीआईपी सिक्योरिटी उनके लिए एक हाईएस्ट प्रायोरिटी होता है। मैं मानता हूं हमारे वीआईपीओ को सुरक्षा सेफ्टी होना चाहिए, पर वो रिलेटिव है, हाई वैल्यू टारगेट्स है।
क्योंकि वो हाई वैल्यू टारगेट्स होते हैं।
पर कल्चर की बात कर रहा हूं गौतम मैं, कल्चर that safe city और मिलिट्री इंस्टॉलेशंस के ऊपर कैमरा लगवाना, थर्मल इमेजरी वगैरह होना, इन सब के लिए आपको थोड़ा रिसोर्सेज भी एलोकेट करना है। मुंबई के बाद आप देखिए, मुंबई पुलिस का आप समीक्षा कीजिए, कितने बुलेट प्रूफ वेस्ट हैं, कितने कैमरा हैं, कितना आपका कोस्टल पुलिस है। ये सब कमियां हैं। ये आपका पब्लिक प्लेटफॉर्म है, दूरदर्शन है, इसलिए मैं ये आज़ादी ले रहा हूं कि जब तक हम इनको उस गंभीरता के साथ नहीं देखेंगे, हमारे रिएक्शंस एपिसोडिक होंगे। और इसके लिए शुरुआत आपका संसद है। तो विनती यही कर सकते हैं कि हमारे संसद में नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर एक नॉन पॉलिटिकल, नॉन पार्टिजान एक बहस होना चाहिए। वापस आप जाइए, सतीश चंद्रा साहब जैसे लोगों ने बहुत काम किया है, उसी कमेटी रिपोर्ट को आगे लेके उसको आजकल के ज़माने पे रिव्यू करके जो अटल जी ने काम शुरू किया था उसको आप पूरा कीजिए और एक एक सेक्टर को आप लीजिए, टेररिज्म और इंटेलिजेंस को ही लीजिए।
लेकिन क्या फिर ऐसा तौला नहीं जाएगा कि हमारा देश जिसको इतना सारा रक्षा का साजो सामान पहले से ही विदेश से खरीदना पड़ता है और वो हमारी सेनाओं के लिए है, उसके साथ साथ इसमें भी इतना सारा निवेश करना पड़ेगा इस तरह की सुरक्षा में, और इस तरह की सुरक्षा आप कहाँ कहाँ के लिए मुहैया कराएंगे वो भी तय करना होगा, जिसमें बहुत व्यय होगा।
साहब देखिए, ये ये सवाल मैं कहूँगा कि थोड़ा बेबुनियादी है, क्योंकि देश को अगर अपनी सुरक्षा को हम समझते हैं कि ये अहम है तो आपको एलोकेशन करना चाहिए।
हम्म। किसी भी सरकार की सबसे पहली ये एक सबसे पहला दायित्व होता है।
ऐसा नहीं है कि भारत के पास धन नहीं है, हमारे पास बजट्स हैं,
हम्म।
और इसकी ये इसकी ये अपॉर्चुनिटी है क्योंकि बहुत कुछ हिंदुस्तान में बन सकता है, हमारी इंडस्ट्री को हेल्प करेगा ये।
डिफेंस है।
हम्म
जो सिंपल चीज़ें हैं, जैसे आपने कहा बुलेट प्रूफ वेस्ट है, हिंदुस्तान में बना बना बनाना चाहिए और बना सकते हैं, क्षमता है।
हम्म हम्म प्रधानमंत्री ने कहा था कि वो आँसू के गैस के गोले भी यहाँ नहीं बनते हैं।
तो यही तो यही तो हमें परिवर्तन लाना पड़ेगा। पर जो सिक्योरिटी के लिए पैशन होना चाहिए, इम्प्लीमेंटेशन के लिए रिफॉर्म्स जो आते हैं, जो सजेशंस आते हैं, लोग काम करते हैं, उसको जो पैशन है वो नहीं है और इसीलिए कमियां आ रही है।
हम्म। आखिर में साइबर सिक्योरिटी जो है वो भी एक बड़ा अहम सवाल है, उसको लेकर भी दो राय है कि दुरुस्त करनी है, लेकिन कितनी दुरुस्त करनी है, क्योंकि ये एक तरह से एक निजी क्षेत्र में भी दखल कर सकती है।
सब संक्षेप में कहूँगा, समय कम है। भारत के लिए बहुत सारे अभी अपॉर्चुनिटीज़ हैं सिक्योरिटी में।
हम्म।
अर्थात ये विश्व का जो टेक्नोलॉजी का लहर है वो ज़्यादा साइबर, स्पेस और मैरिटाइम पे जा रहा है और भारत के लिए बहुत पोटेंशियल है।
हम्म।
ये दोबारा एक विडंबना है कि भारत के सबसे ब्राइटेस्ट और जो हमारे सबसे जानकार लोग हैं वो बेंगलुरु में काम करते हैं, हैदराबाद में काम करते हैं विदेशी कंपनियों के लिए अपने साइबर सिक्योरिटी को बेहतर करने के लिए।
हम्म।
तो अगर आपके पास ढांचा हो और उस प्रकार की दृढ़ता और ईमानदारी हो तो आप साइबर को एक फोकस एरिया बना सकते हैं और पठानकोट को भी मैं कहूंगा टेक्नोलॉजी के आधारित हम और सुरक्षित कर सकते थे।
हम्म। बिल्कुल, और इसको भारत की विशेषता भी बनाया जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए, आप हमारे स्टूडियो में आए और साफ तौर पर नजर आता है कि पठानकोट के बाद भारत को एक तय करना होगा कि किस तरह की दिशा लेनी है, न केवल पाकिस्तान के साथ बातचीत करनी है नहीं करनी है उसे लेकर, बल्कि पूरी आंतरिक सुरक्षा का जो ढांचा है देश का, उसका भी एक पुनरावलोकन जरूरी हो गया है। आगे भी हम इसके बारे में बातचीत करते रहेंगे। फिलहाल अभी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इस खास पेशकश को देखने के लिए।